अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग कैसे आप सब? यहाँ जी सुबह सुबह नाश्ता बन रहा है और नाश्ते में जी मेरा पराठा है। <laughs> तवे तो बाहर आन डया मेरा पराठा तवे तो बाहर ही होंदा है जी। ठीक है, बिल्कुल नाप तोल के जी उसकी एरिए का, तवे के एरिए का पराठा बना है। और यहाँ जी उबल रहे हैं अंडे, बच्चों ने जी बनाने हैं इसके सैंडविच, जिसमें शिमला मिर्च, बंद गोभी, अंडा, खीरा, वो चीज़ें जाएँगी ना। इंग्लिश बच्चे हैं। और ये देसी मॉम का नाश्ता है जी, पराठे के साथ, इसके साथ दही लूँगी, अंडा लूँगी, मुरब्बा लूँगी तो वो जी हम खाएँगे। मैं मैं आपको नाश्ता अपना बताऊँगा नाश्ता क्या बन रहा है। साइमा वाले केक की हमने कटिंग की है, साथ हमारी चाय है तो ये हम ये नाश्ता करेंगे। मैंने कहा आपको दिखाऊँ, ये मिसा जी आलमंड वाला केक है। जैसा कि कल मेरी फ्रेंड्स आई थी और ये वाला केक जी रिदा लेके आई थी, बस रात में बहुत थक के जल्दी सो गई और देख ना सकी। तो ये सुबह मैंने देखा और ये जी मेरा फेवरेट केक निकला जो कि अभी मैं कटिंग करके थोड़ा साबा को दूंगी। ये जी साबा की चाय, साबा जी चाय ले लो।
दे दो जी।
दे दो जी।
बड़ी खुशी चढ़ गई केक खाने दी। प्याला चाह दा नाल केक बड़ा मज़ेदार।
तो यहाँ जी सामान शमान पैक हुआ पड़ा। तुसी भी कहना बाजी बोरिया बिस्तरा लपेट के कित्थे जा रहे ने। तो बड़ा ही जी मज़ेदार सफ़र है, बहुत बड़ा एक बिग सरप्राइज़ है और एक आपको पर्सनैलिटी से भी मिलवाऊंगी जहाँ मैं जा रही हूँ। तो मेरा कहाँ का सफ़र है बस मेरे साथ बने रहिएगा, एक दो व्लॉग में आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ गई हूँ, बल्कि इसी व्लॉग में शायद आपको पता चल जाए कि मैं कहाँ जा रही हूँ। तो जो मेरी फ़्लाइट है जी वो डेवो टर्मिनल से है, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक मेरा वही हिसाब है। तो जैसे कि टिकट्स हमारी पहले कहीं भी जाना हो तो ऑनलाइन बुकिंग हो जाती है, टिकट्स हम डाइवो से जाके लेंगे। तो इस सफ़र में मेरे साथ बनिए रहेगा, बड़ा ही मज़ेदार सफ़र है और आगे जी बड़ा कुछ है जो आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ जी हमने कहा कि शाम तो हो ही गई है और हमारी जो फ़्लाइट का टाइम था वो ज़रा भी लेट था। हमने कहा चलिए चाय शाय पी लें। और ये जी वो जो केक था कल मेरी फ्रेंड लेके आई थी रिदा, और सुबह से लेके अब तक इतना खाया जा चुका है। सुबह कुछ नाश्ते में हमने खा लिया, साबा को चाय के साथ मैंने दिया क्योंकि साबा लेट आई थी, तब तक हम नाश्ता कर चुके थे और वो नाश्ता करके आई थी। तो उसने कहा बाजी बस मुझे चाय दे दें, तो फिर चाय के साथ उसको मैंने ये काट के दिया। सबसे पहला जो पीस था वो मैंने साबा को ही काट के दिया था। और ये वैसे भी बड़ी एक अच्छी बात है, कोई चीज़ हो बची खुची मत किसी को दें। हाँ आप खा रहे हो तो उसमें से आप हिस्सा ज़रूर दे दें, बाकी अगर कोई नई चीज़ आई है तो, तो अपने से पहले दूसरों को वो चीज़ जी आप पहले दें। और यहाँ जी हमारा जो सफ़र का आगाज़ था वो शुरू हो चुका। डाइवो टर्मिनल जो कि शहर च एक ही है, ਅਸੀਂ बार बार इत्थे ही आना है, ठीक है। हमारे जो जहाज़ है ना वो यहीं से उड़ते हैं। <laughs> और जो हमारे जहाज़ है ना, इस बार भी बड़े अच्छे ही लग रहे थे जी, क्योंकि डेवो ने बड़ी तरक्की कर ली है, बड़ी न्यू इनकी बसेस आ गई हैं और मैं कहती हूँ किसी कतर एयरलाइन से कम नहीं है। और यहाँ जी वही टिकट जाके हमने लेनी है और मैं अपनी फैमिली के साथ कहाँ पे जा रही हूँ, जितना एडवेंचर मैं बना ਸਕਾਂਗੀ ਉਨਾ तो मैं ज़रूर ਬਣਾਵਾਂਗੀ, क्योंकि मज़ा आता है ना व्लॉग में, थोड़ा एडवेंचर होना चाहिए कि अचानक से सना जी कहाँ पे जा रही हैं, कल तक तो उनकी पार्टीज़ हो रही थी और अचानक उन्होंने ज़िक्र भी नहीं किया। तो यहाँ जी वो सारा साज़ो हमारा सामान था, ग्रॉसरी का सामान था, बड़ा कुछ था, आ, पूरा एक घर का सामान मैं लेके जा रही हूँ। तो ये आप आगे देखिएगा कि सारा सामान जाके मैंने कहाँ पे सेट किया, कहाँ मेरा टाइम गुज़रा, किन लोगों के साथ मेरा टाइम गुज़रा और मैं क्यों गई, क्यों आ, मुझे जाना पड़ा और थोड़ा मतलब एडवेंचर चाहिए ना। और ये देखें जी कतर एयरलाइन के अंदर सीटें आप देखें, बस बेल्ट शैल्ट ਤੁਸੀਂ ਬੰਨ੍ਹ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ। ਡੈਵੋ ਨਵੀਂ ਨਕੋਰ ਲਾਲ ਸੀਟਾਂ ਲਾਲ ਲਾਈਟ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ओ माय गॉड है वाह वाली जी सीटें थी, लुकिंग वाह वाली और बड़ी कंफर्टेबल थी, बड़ी मज़े की न्यू बस थी जी। मैं कहती हूँ ਇੰਜ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਇਹਦੀ ਪੈਕਿੰਗ ਖੁੱਲੀ ਹੈ, ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ गिफ्ट नहीं होता तो वैसे ये बस थी। और बड़ा जी हम खुश हुए कि सफ़र हमारा बड़ा अच्छा गुजरेगा। और सबसे जो मज़े की बात है, जो ज़रूरत ज़िंदगी एक हर इंसान की दुनिया में बन गई हुई है, वाईफाई अंदर फ्री ਸੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਪੈਸੇਂਜਰਾਂ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਕੁਝ ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ ਉਹ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ तो खैर है, क्योंकि वाईफाई अंदर फ्री था। और एक ये चार्जिंग वाली लीड करीब आपके स्विच हो और वाईफाई फ्री हो तो मेरे ख़्याल में इंसान को हवा और ऑक्सीजन के बगैर भी इंसान रह लेंगे। अब ये चीज़ें ज़रूरत ज़िंदगी बन गई हुई है। और जो ये मेरा बस का सफ़र था, बड़ा ही खूबसूरत इसका आगाज़ हुआ और इसमें बड़ा ही एक मैं कहती हूँ दिल के करीब एक रिश्ते की स्टोरी मैंने अंदर देखी, जो कि मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी। और वो है ये छोटी सारी बच्ची, ये अभी क्रॉलिंग करती है जी, ये अभी चल नहीं सकती और ये इसके पेरेंट्स साथ बैठे हुए थे और ये इनकी एक ही बेटी थी अभी ना, छोटी मतलब। तो इस बच्चे ने जी गोद में बैठना गवारा ही नहीं किया। <laughs> ये कहती थी मुझे नीचे छोड़ो, क्रॉलिंग करके मैं पूरी बस में जाऊं, जो नीचे दो तीन स्टेयर्स के स्टेप थे वहाँ से मैं नीचे उतरूं। ये साथ वाले एक भाई साहब थे, उसको इसने बिज़ी कर लिया। मतलब इतना शोर शराबा इसका था, इतनी रौनक इस बच्ची ने ये देखे। ये कहती थी कि मुझे छोड़ दो, मुझे खड़ा ना करो, जो मेरा दिल करे वो जी बस के अंदर मैं करूं। मैं कहती हूँ ये जो मौज मस्ती की ज़िंदगी है, फ़िक्र ना फाका ऐश कर काका वाली ज़िंदगी थी। मतलब कभी इधर लुढ़क के जा रही है, कभी उधर, और इतनी खूबसूरत ये बच्ची थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। और बड़ा ही मुझे मज़ा आया। माँ तो आराम से बैठी हुई थी और जी वो बार बार बाप को ही जाके पकड़ती थी, बाप के पास जाती थी और बाप ने बड़ी उसको सेफ्टी के साथ जी एक तरफ से हाथ इधर किया हुआ था, अगर कहीं गिरे भी तो इसका सर ना लगे। और बाप जी मुसलसल, जिसको एक शफ़क़त, एक साया और एक दिल का सुकून आप बोलते हैं।
वो जी मैंने इस रिश्ते में सफ़र में ये चीज़ देखी कि बाप ने छोटी सारी बच्ची की किस तरह केयर की। माँ तो बार बार उठ नहीं सकती थी और ना ही बाप ने माँ को कहा। पूरा प्रॉपर जी उसने बेटी को संभाला और बच्ची सारे रास्ते नहीं सोई। बस जब हम उतरने वाले थे तो उससे शायद आधा घंटा पहले ये सोई, वरना पूरे सफ़र में जी इस बच्ची ने, मैं कहती हूँ, बाप को नचवा के रख दिया। अब ये देखें जी, बाप उसको लेके वहाँ पे बैठ गया हुआ है, अपनी सीट्स छोड़ के वो आगे जो स्टेयर्स बनी होती वहाँ पे गया, वहाँ बैठा है कि शायद बच्ची आगे वाला सीन देखे और उसको मज़ा आए और वहाँ पे वो बैठ जाए। पर वहाँ भी उसने जी ड्राइवर को भी हंसाई जा रही थी और साथ जो अंदर एयर होस्टेस बॉय था जो वो भी था, वो भी उसके साथ लगा हुआ था। मतलब सबकी कोशिश थी कि बच्ची किसी तरीके चुप कर जाए, आराम से बैठ जाए, पर ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿੱਥੇ। तो खैर इस बच्ची की वजह से जी सफ़र बड़ा ही खूबसूरत रहा, एक बड़ा ही खूबसूरत रिश्ता, प्यार, केयर देखने को मुझे मिली कि वाकई बाप की औलाद पे जो मेहनत हुई होती है शायद वो कोई कर सकता है। और यहाँ जी हम टर्मिनल पे पहुँच चुके हैं। टाइम आप देखें, टाइम ये हो गया सुबह का पाँच बजकर अड़तालीस मिनट पे हम यहाँ पहुँच गए थे। और बाहर अभी ना अंधेरा अंधेरा था, जैसे कि बारिश के आसार थे और बादल थे, तो जैसे एक दिन निकलता है थोड़ा उससे मतलब अभी अंधेरे में था बारिश की वजह से। तो ये बड़ा अच्छा हुआ जी, हमने करीम बुक करवाई, करीम हमें मिल गई। और ये बाहर का मौसम देखें जी, अभी बादल भी हैं और हल्की हल्की सी वो कहते हैं जी किनमिन जी, बिल्कुल हल्की सी किनमिन थी। तो बस जी यहाँ पे हम खड़े होके अपनी जो हमने करीम थी या आप उसको ਕਿਹੜੀ ਦੂਜੀ एक और ऐप है, खैर ਆਪਾਂ तो ਹੁਣ ਕਈ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਬਰ ਸ਼ੁਬਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, वो जी हमने बुक कराई थी, उसका हम वेट कर रहे थे, तो वो जी हमारी आ गई थी। हमने अपना सामान शमान अंदर रखा और हम आगे जा रहे थे। और आगे जी मैं जहाँ पे जा रही हूँ वो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं कहाँ पे पहुँची, कहाँ का मेरा सफ़र था। ਐਡੇ ਤੁਸੀਂ ਭੋਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਣਾ ਬਾਜੀ ਕਿੱਥੇ ਗਈ। <laughs> ਬਾਜੀ ਦੀਆਂ ਦੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਜੀ ਬਾਜੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਬਾਜੀ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਦਿਲ ਦਾ ਵਾਜਾ ਵੱਜਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਿਓ ਦਾ ਘਰ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਹੈ। तो जी मैं इस्लामाबाद आई हूँ। ਐ ਲੋ ਮੈਂ ਦੱਸ ਛੱਡਾਂ, ਮੇਰੇ ਢਿੱਡ 'ਚ ਨਾ ਵੱਟ ਫਿਰਨ ਡੇ ਸਨ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਜੀ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ का सफ़र है। ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੀਆਂ ਬੱਤੀਆਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਸੜਕਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਐ ਲੋ ਇੱਥੋਂ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਬਾਜੀ ਕਿਤੇ। ਤੇ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮਾਸੂਮ ਬਣ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਵੇਂ ਘੇਰਾ ਪਾਈ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਫਿਲਮ ਆਪਣੀ ਚਲਾਈ ਜਾਂ ਜੀ मैं कहाँ जा रही हूँ, मैं यहाँ जा रही हूँ। <laughs> तो मैं जी इस्लामाबाद आई हूँ। यहाँ पे जी एक तो मेरे बेटे की थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, खैर वो तो फ़ोन पे बातचीत हो रही थी, मैंने पहले ट्राई की पर उसने मना कर दिया कि नहीं मैं बेहतर हूँ। पर वो कहते ना ਮਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਹੈ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖ ਲੇ तो सुकून 'ਚ नहीं ਆਂਦਾ। और यहाँ पे जी एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था मेरे लिए, जो कि मैं आपको बताऊंगी कि वो क्या सरप्राइज़ था। और दूसरा यहाँ पे जी एक फैमिली का एक फ़ंक्शन भी था, वहाँ भी हमने जाना था, वो मैं कैप्चर नहीं कर सकी और ना ही मतलब परमिशन थी वहाँ पे, क्योंकि वो एक शरई पर्दा करते थे, इस्लामी लोग थे।
काफ़ी मतलब इन चीज़ों को वो करते थे और ये बहुत एक अच्छी बात है। उन्होंने बाकायदा कार्ड्स पे लिखाया हुआ था <laughs> नो चिल्ड्रन अलाउ, तो ना ही जी कैमरा ऑन अलाउ, मतलब पिक्चर वीडियो वगैरह नहीं बनानी। और ये लोग बड़ा अच्छा करते हैं जी। अब मैं कहती हूँ <laughs> बच्चों को नहीं बुलाते, नहीं तो ਅੱਧਾ ਪੰਡਾਲ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਦੌੜ ਭੱਜ ਨਾਲ ਹੀ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ है। तो खैर जी यहाँ पे हम पहुँच आए जहाँ पे बेटा मेरा रह रहा था और उसको हमने कॉल की कि हम यहाँ पे पहुँच आए हैं, तो आप बेटा जी आ जाएं और किस साइड पे आपका अपार्टमेंट में, ताकि हम उधर जा आ सकें, क्योंकि काफ़ी अपार्टमेंट थे, बिल्डिंग्स थी, तो वो पता नहीं चल रहा था। तो यहाँ जी इस टाइम पे हम पहुँच आए हुए हैं। ਇਹ ਅਨਵਰ ਜੀ ਥਰਟੀਨ ਸੀ ਜਾਂ ਜੀ ਐਫ ਥਰਟੀਨ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, क्योंकि इतने यहाँ इस्लामाबाद आप चले जाएं या कराची में चले जाएं, आपको फ़्लैट अपार्टमेंट्स की भरमार मिलेगी। और एक दफ़ा तो मैं इस्लामाबाद जी ऐसे ही मैं गुम हो गई थी, सेम अपार्टमेंट एक साइड पे थे और दूसरे एक साइड पे, तो वो मैं जाना था मैंने साइमा की अम्मी की तरफ तब ना, तो सेम उसी लोकेशन में उसी डिज़ाइन के अपार्टमेंट थे, तो मैं गलत पहुंच गई थी। तो ये मैं आपको जी यहाँ का माहौल दिखा रही हूँ। सुबह का ये सामान हमारा पड़ा हुआ है और ये जी बेटा मेरा आ गया था हमें आगे से लेने के लिए। और आगे क्या सरप्राइज़ है वो आप देखिएगा, क्योंकि मुझे मतलब उतना आइडिया उस चीज़ का नहीं था। और यहाँ जी सुबह हो गई, हम पहुँच आए, आके थोड़ा हमने रेस्ट किया। ਤੇ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗੀ ਹਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਸ਼ਤਾ ਵੇਖੋ। <laughs> नाश्ते में जी ये आलू की तरकारी थी, हलवा था और ये जी चने थे और ये ऑनलाइन नाश्ता आया था, ठीक है ना, वो कॉल शाल करो जिस बच्चों को पता होता है। और ये देखें जी पूरा ये सारा मैं आपको हर चीज़ का बताऊंगी। ये किचन था पूरा ready to wear ready to wear ji kitchen था। किचन के अंदर जी सब कुछ मौजूद था, गैस भी थी, चूल्हा भी था, बर्तन भी थे। आलू जी पुड़ियाँ, और ये पुड़ियाँ जी अब जाएंगी टेबल के ऊपर और जहाँ पे हम सब बैठ के नाश्ता करेंगे। और ये देखें जी नाश्ता यहाँ पे लग रहा है, नाश्ते वाला माहौल तुसी चेक करो। ये देखें ये अपार्टमेंट था, अपार्टमेंट था जो कि बहुत ही प्यारा, बड़ा ही खूबसूरत था और बड़ा ही मज़ेदार मौसम जी यहाँ से आपको नज़र आ रहा था। तो लाहौर में जी बड़ा बिज़नेस है, आप अपार्टमेंट बनाएं, औखे सौखे हो के उसको जी आप रेंट पे दें तो आराम से जी रेंट लें। और ये देखें जी गैस यहाँ पे फुल बटा फुल नाश्ता हमने कर लिया। और उसके बाद जी यहाँ पे ये मैं चाय बना रही थी। ਭਾਂਡੇ ਸ਼ਾਂਡੇ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, बस दूध चीनी पत्ती जी जो थी वो हमारी अपनी थी। तो आगे आपने व्लॉग में मेरे साथ बने रहना है। एक आज व्लॉग है, कल मैं जी ਅਸੀਂ ਮੁਕਾ ਦੇਣਾ है क्योंकि थोड़े टाइम के लिए मैं आई थी और यहाँ पे बस थोड़ा फिरना फिराना भी मेरा हुआ और मैं एक यहाँ पे एक जगह के पास भी मौजूद थी और मेरा दिल किया कि मैं वहाँ पे जाऊँ और ज़िंदगी में पहली दफ़ा मैं वहाँ पे गई। मैं आपको बताऊँगी जी वो कौन सी जगह थी जिसने मुझे बिल्कुल, मैं कहती हूँ, एक मेरे लिए बड़ा मज़े का माहौल था। और ये देखें जी, जो सामान मैं घर से लेके आई हूँ, नेस्ले का दही था, डालडा था, चीनी थी, ब्रेड, हनी और काली मिर्चें और वो पॉपकॉर्न वाला मसाला, मायोनीज़ और फ्रूट में जी माल्टे, अनार, स्ट्रॉबेरी और ये डॉन की ब्रेड पहले पड़ी हुई थी, माइक्रोवेव भी यहाँ पहले मौजूद था और ये अंडे दो पैक, दो दर्जन अंडे मैं अपने उधर जी सिटी से जो ग्रॉसरी मैंने की और ये कीवी का डब्बा, ये सारा सामान जी मैं घर से लेके आई हूँ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਬਾਜੀ ਇੰਨਾ ਸਮਾਨ ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ? ਹੈਂ? ਉਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਣੀ ਪਾਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ। कहीं तो मुझे गालियाँ दे रही होंगी कि ਐਵੇਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, सीधी तरह ਗੱਲ ਦੱਸੇ तो नहीं ना, मज़ा नहीं आएगा ना अगर मैंने शुरू में बात बता दी। तो ये देखें जी, सारा सामान मैं रात डाइवो पे जब मैं आई हूँ, ये सारा सामान मेरे पास था। और ये फ्रिज जी यहाँ पे बड़ी फ्रिज थी, इसके अंदर पहले जी बच्चों ने अंडे लेके रखे हुए थे, कुछ और खाने पीने का सामान था वो बचा कुछ अच्छा। और दूध जो ऑल पर्स है जी, ये भी मैं देखें दो डब्बे मैं लेके आई थी कि घर से बाहर ना जाना पड़े, घर के अंदर ही चीज़ें हों, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है जो इस्लामाबाद में फ़्लैट अपार्टमेंट छोटे छोटे एक फ़ैमिली के होते हैं, तो ये हमारी बड़ी क्लोज़ फैमिली थी और अपार्टमेंट ऑलरेडी हमें फ्री में मिल रहा था आ, किसी के रेफरेंस की वजह से या कोई जानने वाले थे, तो बच्चों ने कहा कि चलो एक जगह पे हम इकट्ठे हो जाएं, मतलब फैमिली के लोग हैं तो कहाँ किसी के ऊपर जाके बर्डन डालेंगे, चलो ख़ुद भी टाइम अच्छा स्पेंड इकट्ठे हो जाएगा। हेलो मैं रस भी लेके आई हाँ ਵੇਖੋ, क्योंकि बच्चे हैं। इस्लामाबाद का मौसम बड़ा अच्छा था जी, बारिश बादल आजकल बना हुआ आपको पता है। और अब ये पत्ती के जी टी बैग थे, ये भी मैं लेके आई थी। मिनरल वाटर की जो बोतलें थी वो ऑलरेडी पहले ही पानी वाली पड़ी हुई थी, क्योंकि जो टूटी का पानी है वो टैंकी वाला होता है। तो ये जी सारा साज़ो सामान अभी मैं आपको बताऊंगी आगे, आप आप सुनेंगे फिर मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन है जो बड़ा सरप्राइज़ था वो, फिर मैं थोड़ा आपको आहिस्ता आहिस्ता बताऊंगी कि वो सरप्राइज़ हमें कैसे मिला, ठीक है। तो ये जी किचन देख देख के बड़ा ही मैं खुश हो रही थी कि क्या माहौल है, चेक करो। तो ये फ्रूट अभी इसलिए फ्रिज में नहीं रखा कि यहाँ पे ठंड थी, और ये फ्रीज़र में देखें जी वो एक बर्फ़ की बस रखी हुई थी, अगर बर्फ़ आपने कहीं यूज़ करनी हो तो। बड़ा ही अच्छा अपार्टमेंट था माशाल्लाह कि मैं कहती हूँ हर सहूलत थी, चीज़ें यहाँ से भी मिल जाती हैं, पर मैंने कहा था कि फिर बाहर जाएंगे जगहों का पता नहीं होता। और बर्तन में देखें जी सॉस पैन पड़ा हुआ था, कप थे, जग था, गिलास, प्लेटें, मतलब सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद थी। और यहाँ पे जी अब बन रही है चाय, ये देखें चाय टी बैग वाली। और ये किन के लिए चाय बन रही है ये मैं आपको बताऊंगी, ये किन के लिए चाय <laughs> बन रही है। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ बाजी बहुत इंतज़ार करवा रही हैं, कौन है अपार्टमेंट में आपके सिवा, आपके अलावा और कौन है इसके अंदर।
तो ਬਸ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਜੀ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ ਜਾਣ ਡਈ। ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਵਾਂ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, ਆਪਣਾ ਲਿਆਇਆ ਫਰੂਟ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ ਡਈ ਸੀ ਕਿ ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, घर में हर चीज़ मौजूद है।
वो भेज रहा डायरेक्ट ऐड कर लो बाबा आपको मैंने व्हाट्सएप पे भेज दिया है।
अच्छा।
ये सेव कॉन्टैक्ट यहाँ आपने वो कर लेना आप।
लेकिन मुझे समझ नहीं देना कि चक्कर क्या है।
इधर जी बैठे।
वो नंबर का कोड का कोई इशू आ रहा होगा।
तो सरप्राइज़ जी आपने सुना, आपके भाईजान आए हुए हैं, मतलब जी मेरे हस्बैंड आए हुए हैं यहाँ पे। आपने आवाज़ सुन ली बेटे की और ये सरप्राइज़ था जो बेटे ने मुझे मुझसे छुपा के रखा हुआ था, आ, क्योंकि मुझे इन्होंने हस्बैंड ने कहा था मेरा फिफ्टी फिफ्टी है, मैं आऊँ ना आऊँ, पर उन्होंने जी अपनी फ़्लाइट इस्लामाबाद की करवाई और बेटे से कहा कि आप मुझे रिसीव करना और आपके जो मा, मामा लोग हैं उन्होंने आना है। तो इनको वैसे भी कोई काम था और ऊपर से एक ये इवेंट भी आ गया जो कि ज़रूरी था उस पर, तो ये भी सिर्फ वन वीक के लिए तकरीबन आए थे। तो यहाँ जी हम बाहर आए हुए थे कुछ, जैसे मैंने कहा कि एक इवेंट था तो उनकी उन फैमिली के साथ हम आए हुए थे, यहाँ से कुछ शॉपिंग करनी थी। और यहाँ की ये जी जो चना चाट थी, हमें किसी ने कहा था कि बहुत ही मज़ेदार है। हमें उसी फैमिली ने बताया था कि वहाँ रोड पे एक है बंदा, साइकिल के ऊपर उसने चीज़ें रखी होती हैं और ऐसे स्टेयर्स किसी और शॉप की हैं, वहाँ पे उसने कुछ चीज़ें रखी होती हैं। और इस एरिए का क्या नाम है ये मुझे नहीं पता, क्योंकि हम तो किसी के साथ आए थे, तो अनजान शहर की जगहों का जितना नहीं पता होता। और यकीन करें ये इतनी मज़ेदार पापड़ी चाट कह लें इसको, चना चाट कह लें, वेरी वेरी टेस्टी। ये देख लें जी कौन सा एरिया है, पता नहीं ये पिंडी पिंडी इसको बोल रहे थे शायद। और ये जी अब हम आए थे Rabi Center वाली साइड पे। Rabi Center I think Pindi में है। और Rabi Center जी मैं ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम आई हूँ। पेशावर बाड़ा मैं बहुत दफ़ा गई हुई हूँ जब हस्बैंड की जॉब होती थी पेशावर वाली साइड पर। यहाँ पे देखें जी बचपन की खूबसूरत यादें थी, पापड़ थे मसाले वाले और रेहड़ियाँ थी जिन पे हर तरह की चीज़ें थी। ਇੱਥੇ तो बस ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ तो मैं तो सारा दिन अंदर की शॉपिंग करनी, मैं तो चीज़ें ही ਖਾਂਦੀ ਰਵਾਂ। और यहाँ पे जो कपड़े की वैरायटी थी, मैं कहती हूँ लाहौर, कराची, सारी दुनिया को आप छोड़ दें, जो Rabi Center मैंने वैरायटी देखी है, मैं कहती हूँ आउट क्लास, ब्यूटीफुल, बहुत ही प्यारा स्टफ़ और अंत की वैरायटी थी जी। तो मेरे लिए बड़ी एक नई सी अनोखी सी मुझे चीज़ लग रही थी और हर चीज़ को खैर उन्होंने यहाँ से कुछ ख़रीदना था तो मैं तो अपनी साइड पे निकल आई कि मैं ज़रा थोड़ा इसका विज़िट कर लूँ। मैं कहा ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸ਼ੈਵਾਂ ਵੇਖੋ और मैं ज़रा थोड़ा यहाँ पे घूम फिर के देखूँ कि यहाँ पे कैसी चीज़ें हैं। यहाँ पे थी, यहाँ पे जी हर तरह का कपड़ा था, हर तरह की वैरायटी थी। और मैं कहती हूँ पठानों ने तो कमाल ही किया हुआ था, पता नहीं ਕਿੱਥੋਂ ਜੀ ਇੰਨਾ ਕੱਪੜਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਆਏ ਸਨ। इतना कपड़ा तो ना मैंने लाहौर ना फैसलाबाद, कभी कराची ज़िंदगी में गई हूँ दो तीन दफ़ा, वहाँ भी मैंने ये चीज़ें नहीं देखी। जो Rabi Center गढ़ है कपड़े का, शायद ही कोई और जगह हो।
और मुझे बड़ी खुशी हुई कि <laughs> मैंने है ना Rabi Center देख लिया, क्योंकि Rabi Center का नाम मैंने बड़ा सुना हुआ था। अक्सर वीडियोस में देखती थी ऐसे कोई भी यूट्यूबर या कोई भी ऐसे चीज़ें दिखाने वाले जो जाते थे तो जी अब Rabi Center आए हुए हैं, तो एक दो दफ़ा मैंने वीडियोस में ही देखा है। ये स्टेयर्स उतर के जब मैं नीचे आई तो यहाँ पे जी ये ज्वेलरी आप चेक करें, ऐसी ज्वेलरी मैंने अछरा लाहौर में भी नहीं देखी। इतनी खूबसूरत वैरायटी कि मैं आपको बता नहीं सकती। जो उधर के रहने वाले लोग हैं वो ज़रूर इस चीज़ से एग्री करेंगे कि यहाँ पे वैरायटी की कमी किसी भी चीज़ की नहीं थी। हर तरह की चीज़ यहाँ पे जी अवेलेबल थी। ड्रेसेस थे, ये नहीं कि बुटीक नहीं, शॉप थी और हर तरह का ड्रेस मौजूद था। तो अगर किसी ने शादी की शॉपिंग करनी हो, किसी फंक्शन के लिए, मेहंदी की, वलीमे की, बारात की, तो यहाँ पे जी हर तरह की चीज़ें मौजूद थी। तो जो मेरे साथ आए हुए थे जिनका इवेंट था, उन्होंने खैर यहाँ से और चीज़ें भी ख़रीदनी थी, तो वो पता नहीं कितने, मैं तो कली फिरी जान रही सर। मैं तो जी यहाँ पे अकेली घूम फिर रही थी और मैंने कहा चलो जी मैं तो अपनी वीडियो बना लूँ, क्योंकि उन लोगों ने कैमरे में नहीं आना था। तो मैंने कहा चलो इससे बेहतर है कि मैं साइड पे हो जाऊँ, कोई गलती से भी अंदर ना आ जाए तो वो फिर एक बुरी बात है कि एक चीज़ का आपको पता भी है। और मुझे बड़ी अच्छी उनकी ये बात लगी कि उन्होंने जो उनका इवेंट था, जो उनका फंक्शन था जी, उस पर पिक्चर्स वीडियो अलाउ नहीं था और उन्होंने बाकायदा जी कार्ड्स पे लिखवाया हुआ था, जो कि मुझे बड़ी एक यूनिक और एक अच्छी चीज़ लगी। तो मैंने कहा चले हम आए तो हैं, हम चलो उनको कैप्चर नहीं कर सकते, उनके फंक्शन को कैप्चर नहीं कर सकते, जो जितना मेरे बस में है मैं अपने जो मेरे देखने वाले हैं और जो अप्रिशिएट करने वाले हैं उनके लिए जी मैं कुछ ना कुछ तो ज़रूर यहाँ का बना के ले जाऊँ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਝੂਮਰ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ, ਟਿੱਕੇ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ, ਮਾਥਾ ਪੱਟੀਆਂ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਕੁਝ ਨਾ ਆਖੋ। तो खैर जी यहाँ पे बच्चे भी साथ थे, वो अपनी चीज़ें देख रहे थे कि चलें कोई अगर चीज़ नज़र आ जाती है तो जी हम देख लें। तो जहाँ जहाँ पे कोई वही आएगा तो जी मैं ब्लर उनको कर दूँगी ताकि बीच में ऐसा कोई ना आए, क्योंकि फिर पूरी वीडियो जड़ी है ना ਸਾਡੀ वो तबाह हो जानी है। तो यहाँ पे जी ये देखें, ये देखें जी परिंदे थे जो कि इसको लोग छोड़ते हैं, पैसे दे के इनको आज़ाद करते हैं। और ये जी एक बंदा लेकर बैठा हुआ था। रोज़ी रिज़्क इंसान कहीं से भी कैसे भी करके कमा सकता है। और ये जी मुझे बड़े ही मज़े के बाज़ार लग रहे थे और मेरे लिए बड़ा एक एडवेंचर था और मैं बड़े ही शौक़ से एक एक चीज़ को देख रही थी। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਬਾਜੀ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣ ਡੇ? ਮੈਂ ਠਹਿਰੋ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖਣ ਦਿਓ। खाने पीने की चीज़ें इतनी खूबसूरत और ऐसे मैं कहती हूँ आप, मुझे लग रहा था कि शायद मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ, कोई और ही मुल्क है जहाँ पे ऐसे रोड्स पे इतनी चीज़ें, इतने खूबसूरत दुपट्टे, इतनी वैरायटी। और मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं यहाँ से शॉपिंग कर सकूँ और यहाँ कुछ सोच सकूँ इस हवाले से कि मैं जाके इसको सेल कर सकूँ। तो क्योंकि मैं ऐसा माइंड बना के नहीं आई थी और मुझे अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पे इतना कुछ होगा कि आपकी आंखें चकाचौंध हो जाएंगी।
तो मुझे यकीन करें ये पिंडी है और मुझे ये बड़ा ही पसंद आया और मेरा दिल किया कि यहाँ भी एक घर होना चाहिए सिर्फ ਇੱਥੇ ਇੰਨੇ ਏਰੀਏ 'ਚ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਵਾਸਤੇ। और दुकानें यहाँ पे शॉप्स रोड ये देखें साइकिल पे भी एक आदमी ने ये क्या कुछ रखा हुआ था बेचने वाले थे ये मिट्टी के बर्तन थे हांडियाँ थी कढ़ाइयाँ थी मतलब यहाँ पे हर तरह की चीज़ थी रोड के ऊपर ही। और ये जी बारिश होने लगी थी फिर हमें छतरी चाहिए थी तो हम यहाँ पे जी छतरियाँ देख रहे हैं। यहाँ पे कोई तंग गली थी पिंडी बाज़ार में ही ये इसको तंग गली बोलते हैं। तो हमने किसी से पूछा कि हमें छतरी चाहिए उन्होंने कहा जी तंग गली में जाएं, वहाँ पे शॉप्स हैं और ये वाकई बड़ी तंग गली थी। तो खैर जी घूम फिर के उन्होंने जो चीज़ें लेनी थी वो ली। ਅਸੀਂ तो बस जी विंडो शॉपिंग की तो ਵੇਖ ਵੇਖ ਮੈਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲੀਆਂ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ। ज्वेलरी की वैरायटी देखी क्योंकि मैं लाहौर में देख चुकी थी इछरा में तो मुझे यहाँ की जो ज्वेलरी थी वो ज़्यादा वो लगी बेहतर खूबसूरत न्यू डिज़ाइन में और बड़ी जी वो परफेक्ट मुझे लगी। तो खैर जी भूख बहुत लग गई हुई थी, यहाँ हम घर पहुँचे। घर पहुँच के जी यहाँ पे हमने खाना ऑर्डर किया था और ये देखें जी ये मिट्टी की हांडी में ही आई है, बड़ी प्यारी हांडी थी। बिरयानी पता नहीं है नशीली ਸੀ ਕਿ ਚਮਕੀਲੀ ਸੀ ਕਿਹੜੀ, मैं तो बिरयानी का नाम ही भूल गई। नशीली के चमकीली के पता नहीं ਕਿਹੜੀ बिरयानी ਸੀ। ये मुझे आप लोग देख के बताइएगा कि इसका क्या नाम है। बिरयानी जो थी बहुत ही यमी, बहुत ही मज़ेदार और साथ ये चिकन हांडी थी, ये भी मैं कहती हूँ कमाल की थी, बहुत ही मज़ेदार और लजीज खाना था। मैं मुझे इस बिरयानी का नाम नहीं याद आ रहा, चमकीली के नशीली कुछ इस तरह करके ही नाम था इसका। तो बहुत जी मज़ा आया, एंजॉय किया, फैमिली के साथ टाइम बड़ा अच्छा गुजरा था। तो जितना भी टाइम यहाँ पर गुजरेगा उस फंक्शन के अलावा तो इंशाल्लाह आपके साथ जी वीडियोस मैं ज़रूर शेयर करूँगी।